तो हे मेर भाई लोग कैसे हूँ आप सभी लोग है गाइस देखो यहाँ पे दोस्तों MIUI 12 है इसने धमाल मचा के रखा हुआ है और गाइस सबसे बड़ी बात यहाँ पे जो बड़े बड़े डिवाइस हैं इनको ही देखने को मिलने वाला है MIUI 12 जरतार लेकिन दोस्तों मैं आ अब प्रोसे समझ में आ जाएगा तो चली दोस्तों कर लेते हैं वीडियो को शुरू तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं आए हो तो गाइस चैनल को विजिट कीजिएगा अगर आपको यह चैनल अच्छा लगता है तो आप इसे सबस कर लो ओके तो गाइस देखो यार आपको एक लिंक में देगा डिस्क्रिप्शन में जो कि आपको इस वैबसेट पे लेके चला जाएगा तो गाइस यहां पे जब आप वैबसेट करोगे तो आपको यहां पे पहले नंबर पे मिलेगा एक पोस्ट जो कि मैंने अभी ही एक करेंगे भाई यार मैंने यहां पे सब कुछ लिखा है अगर आप मतलब यार पढ़ने में इंटेस्टेड हो अगर आपको अच्छे लगते हैं मतलब रीड करने में तो यार गाईस अच्छी बात आगर आपको नहीं पसंद तो आप इस वीडियो को देखके समझ किया कोई दिक के मन में है've कोई बात निकत अगया को यहां पर आया कि तो आहसे से पहले इंस्टोल करने से पहले आपको अपने फोन का बूर डरें को अनलोग कर लेना होगा कोई TWRP एंस्टोल करना होगा आप कर नौ ना इंस्टल कस्ट्म रोम यहां पे लिखा हुआ है तो चलिए दोस्टो वीडियो के टुटोरियल में जाके मैं आपको बताता हूं कि कैसे कैसे क्या करना है पोके तो guy's यह इस देखो याड bootloader मैंने आ आप बता दिया है की मेरा यहाफ पे video है आप देख सकते हो कैसे bootloader को unlock कर लेना होगा तो guy's सबसे पहले आपको अपने custom recovery में चले जाना होगा तो guy's मैं अपने custom recovery में चला गया हूँ आप देख सकते हो तो आपको simply अभी कुछ नहीं करना है आपको simply जब इसे open होने के बाद आपको जाना है सबसे पहले wipe पे जो भी data है यहाँ पे wipe करना होगा मतलब जो आपकी पुरानी रोम है इसे wipe करना होगा जो कि मैंने अपने post में बताया है advance में जाकिने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको sg card internal stories को छोड़ कर बाकी सभी पे टिक करके यहाँ पे swipe कर देना है और यहाँ पे आपका data सब कुछ loss हो जाएगा अगर आपने backup नहीं लिया है तो सब कुछ loss हो जाएगा अगर आपने backup ले लिया है तो बहुत अच्छी बात है तो guys after complete होने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम आच चुके हैं वापिस और simply जाएंगे अपने install पे अभी install पे जाने के बाद हम इसी install करेंगे जो हमारे पास जो हमारे पास जो हमने download किया था यहाँ पे custom room अपने phone के लिए तो simply से flash कर देंगे flash करने के बाद जो दोस्तों पैचिस थे उसे भी बाद में install कर देंगे इसके बाद आपका जो room है एकदम perfectly चल जाएगा तो गाइस यह था छोटा सा फंडा कि कैसे आप एक अपने phone में TWRP से custom room को install कर सकते हूँ तो गाइस देखो यार सारे के सारे link आपको इस website पे मिल जाएंगे तो गाइस इस website को एक बार विजिट कीजिएगा सारे link आपको description में मिलेंगे अगर यह link काम नहीं करता है तो आप मुझे comment करके भी बता सकते हैं वैल दोस्तो सारे link यहां पे working है मैंने कुछ चेक किये हैं तो गाइस देखो यार आज की वीडियो में इतना यार मिलता हो अगले वीडियो में अगर आपके मन में कोई सवाल है या फिर आपके मन में कोई होगा यार भाई ये इंस्टोल नहीं हो रहा है कोई दिक्कत है प्लम तो आप मुझे कोंटेक्ट कर सकते हैं मेरे कमेंट बॉक्स में मैसिस कर सकते हैं तो मैं आपका जवाब जरूर देखो